Backlog एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसे मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स अपनी प्रिपरेशन के ईयर्स में फेस करते हैं। उनको ऐसा कभी-कभी लगने लगता है कि क्लास में जो टॉपिक्स उनको टीचर्स ने पढ़ा दिए हैं शायद वो टॉपिक उन्हें उतने अच्छे से आते नहीं है या उन्होंने उन टॉपिक्स को अभी तक छुआ भी नहीं है। इस वजह से वो टॉपिक्स उनके लिए पूरी तरह से अननोन है और उन्होंने अभी तक इसको पढ़ा नहीं है। Backlog की इस प्रॉब्लम से जब स्टूडेंट्स गुजरता है तब उसकी करंट की जो studies होती है वो भी बहुत बुरी तरह से अफेक्टेड होती है। उसे पढ़ते हुए हरदम ऐसा लगता है कि उसके इतने सारे जब टॉपिक्स छूटे हुए हैं तो वो अपने एग्ज़ाम को क्रैक कैसे करेगा, उसके क्लासमेट्स जो उन टॉपिक्स को कर चुके हैं वो उनके बराबर या शायद उनसे आगे कैसे निकल पाएगा। Backlog की इस परेशानी से स्टूडेंट्स अपने जो पढ़ने की स्ट्रेंथ होती है, जो अपने पढ़ने का जो पोटेंशियल होता है, उसे भी धीरे-धीरे रिड्यूस कर बैठता है एंड उतना अच्छे से अपने आप को परफॉर्म नहीं कर पाता है जितनी उसकी कैपेबिलिटीज़ है। ये backlog की प्रॉब्लम जितना जल्दी हो सके अगर सॉल्व कर दी जाए तो शायद आप अपने सिलेक्शन के उतने ही नज़दीक पहुँच सकते हैं। तो आइए अपन कुछ रीज़न्स को जानने की कोशिश करते हैं जिसकी वजह से स्टूडेंट्स को backlog की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। आखिर वे कौन सी गलतियाँ होती है जिस वजह से स्टूडेंट्स backlog का शिकार होते हैं। तो कुछ स्टूडेंट्स ऐसा कहते हैं कि उन्होंने कोचिंग लेट ज्वाइन की, इस वजह से उनका backlog हो गया। वो कहते हैं कि वो काउंसलिंग के लिए रुके हुए थे एंड मार्जिन मार्क्स होने के कारण वो वेट कर रहे थे कि उनका सिलेक्शन हो जाएगा एंड इस वजह से उन्होंने कोचिंग ज्वाइन नहीं की एंड वे लेट हो गए। कुछ स्टूडेंट्स ऐसा कहते हैं कि भैया हम थोड़े पढ़ने में स्लो हैं, हमको physics थोड़ा देरी से समझ में आता है, इस वजह से हम बाकी लोगों के कंपैरिजन में पीछे रह जाते हैं एंड हमको एक चैप्टर करने में बाकी लोगों के कंपैरिजन में ज़्यादा टाइम लगता है, इस वजह से हमारे backlog हो गया है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि भैया हम शुरुआत में तो बहुत अच्छा पढ़ रहे थे, लेकिन कुछ पर्सनल रीजंस की वजह से, जैसे कि हम बीमार पड़ गए या पढ़ने का मन न होने के कारण हमारी कंटिन्यूटी डिस्टर्ब हो गई एंड इस वजह से आज हमको backlog फेस करना पड़ रहा है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि भैया हमने प्रोक्रास्टिनेट किया अपने studies को, हमने कल के भरोसे हमारे काम को छोड़ा, इस वजह से ये काम धीरे-धीरे बढ़ता गया एंड backlog का भयानक रूप ले लिया।
अभी मैंने आपको backlog होने के कुछ इम्पोर्टेंट रीजंस बताए कि इन रीजंस की वजह से स्टूडेंट्स को backlog की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो वे स्टूडेंट्स जो अभी अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे या जिनको अभी तक backlog की प्रॉब्लम नहीं हुई है, वो इन चीज़ों को अवॉइड करें ताकि उनको इस backlog की प्रॉब्लम को फेस ना करना पड़े। अब अपन उन लोगों की बात करते हैं जो backlog की प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं, जिनका अभी बहुत ज़्यादा backlog हो गया है, वो बहुत ज़्यादा पैनिक कंडीशन में कि भैया अब हम क्या करें कि इस प्रॉब्लम से बाहर आ सकें, क्योंकि इस प्रॉब्लम के रहते हुए हमको कॉन्फिडेंस फील नहीं आता है कि शायद हम नीट क्रैक कर पाएंगे। तो बिना टाइम को वेस्ट किए हुए अपन सभी बातों को बारीकी के साथ डिस्कस करते हैं कि अपन अब क्या कर सकते हैं ताकि इस backlog की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सके एवं वापस अपन नॉर्मलाइज होके अच्छे से अपनी पढ़ाई कर सके जैसे हम पहले करते थे। तो जो सबसे पहला तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो ये है कि एक दिन में जो चौबीस घंटे होते हैं सभी के पास उतना ही टाइम है। अगर इसको अपन सही से यूटिलाइज करते हैं तो backlog की प्रॉब्लम को कम किया जा सकता है। जैसे कि आप अपने दिन को तीन स्लॉट में बांट सकते हैं, जिसमें से पहला स्लॉट आप करंट की जो studies है उसको देंगे, आपको जो क्लास में जो online या ऑफलाइन आपको जो पढ़ाया जा रहा है उसको आप पढ़ेंगे पहले स्लॉट में। उसके बाद जो दूसरा स्लॉट है उसे आप backlog को अलॉट कर देंगे। उस स्लॉट में जो भी आपके टॉपिक्स रह गए हैं, जो क्लास में हो गए हैं लेकिन आपने नहीं किए हैं, आप उनको कंप्लीट करने की कोशिश करें। अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में होंगे तो शायद टीचर आपको वापस पढ़ाए ना पढ़ाए, तो आप यूट्यूब से ऑनलाइन टीचर की हेल्प से उन टॉपिक को जल्दी से कवर करने की कोशिश करें, जिससे आपका backlog धीरे-धीरे कम होने लगेगा। ये स्पेशली मैं physics और chemistry के लिए कह रहा हूँ। जो तीसरा स्लॉट है वो सबसे इम्पोर्टेंट स्लॉट है और उसे अपन को रिवीजन को अलॉट करना है, क्योंकि रिवीजन ही सक्सेस की की होती है। अगर आप करंट studies अच्छे से अच्छे से कर रहे हैं एंड backlog भी कवर कर रहे हैं, लेकिन आप रिवाइज नहीं कर पा रहे, आप पढ़ा हुआ भूल जा, जा रहे हैं, तो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इसलिए मैंने डे को तीन स्लॉट में डिवाइड किया ताकि आप तीनों ही काम बहुत अच्छे से कर पाए। दूसरा जो आप कर सकते हैं वो ये है कि आप देखेंगे कि अपने जो physics और chemistry में होता है कि कुछ चैप्टर्स physics और chemistry में कॉमन है, जैसे कि एटॉमिक स्ट्रक्चर chemistry में भी है एंड physics में भी है, थर्मोडायनेमिक्स physics में भी मिलेगा, chemistry में भी मिलेगा, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस दोनों ही सब्जेक्ट में होते हैं। तो अगर backlog में आपके ये चैप्टर्स रह गए हैं तो पहले आप इनको कंप्लीट करने की कोशिश करें। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जैसे ही मॉक टेस्ट लगेंगे तो अगर आपने ये कॉमन चैप्टर्स कंप्लीट कर रखे होंगे तो आप अच्छा स्कोर गेन कर पाएंगे। इससे आपको पैनिक कंडीशन से आप बच पाएंगे कि शायद आपके मार्क्स कम रह गए। इसलिए जो ये कॉमन चैप्टर्स हैं इनको आप पहले कंप्लीट करने की कोशिश करें। अगर आपके टीचर ने पढ़ा दिया, आप नहीं पढ़े हैं, तो आप यूट्यूब के थ्रू भी इनको पूरा कर सकते हैं। साथ में ही इसके साथ ये जो एक इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि backlog को कम करने के लिए आपको अपने स्टडी आवर्स को बढ़ाना ही पड़ेगा। अगर आप 10 घंटे पढ़ते हैं तो 12 घंटा पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि एक जो आपने ड्रीम देखा है कि आप डॉक्टर बनेंगे उसके लिए आपको इतना तो, तो करना ही पड़ेगा। आप अपने स्टडी आवर्स को जैसे इंक्रीज़ करेंगे तो आपके पास जो एक्स्ट्रा टाइम होगा उसको आप backlog को पूरा करने में अलॉट कर पाएंगे। आप उन स्टडी आवर्स में आपके जो भी टॉपिक्स रहे हैं उनको अच्छे से कंप्लीट कर लें, ताकि जैसे ही धीरे धीरे चैप्टर्स का जो backlog का लोड है वो कम होता रहेगा, आपके माइंड से प्रेशर का जो लेवल है वो भी धीरे धीरे कम होने लगेगा एंड आप पाएंगे कि आप धीरे धीरे इम्प्रूव भी कर रहे हैं। आपको ऐसा लगेगा कि backlog कम हो रहा है तो आप अच्छे से कंफर्टेबली अपनी जो करंट की studies है उसको सही से कर पा रहे हैं, उसमें किसी भी तरह की कोई कमी नहीं रह रही है। इसके साथ ये जो है कि जैसा अपन कॉमनली देखते हैं कि जैसे अपन वीकेंड पे मॉक टेस्ट दे के आते हैं तो उसके बाद अपन का पढ़ने का मन नहीं होता है। एक्चुअली अपन को ऐसा फील होना होता है कि अपन बहुत एग्जॉस्ट हो गए तो अपन नहीं पढ़ पाते उस टाइम। कुछ लोग पेपर का एनालिसिस करते हैं एंड कुछ लोग तो वो भी नहीं करते हैं। तो अगर आप एग्ज़ाम के तुरंत बाद ही पेपर का एनालिसिस नहीं करते हैं तो आप आते ही backlog के जो लेक्चर्स आपके रह गए online वो आप कर सकते हैं। उससे होगा ये कि आपका जो एग्ज़ाम के बाद का जो टाइम है वो अच्छे से यूटिलाइज हो जाएगा एंड आपका backlog भी धीरे धीरे कम होने लगेगा। ये एक तरीका है जिसे मैंने फॉलो किया था कि मेरे को भी backlog की परेशानी होती थी जब मैं physics बहुत वीक था, मैं जब शुरू शुरू में पढ़ रहा था तो मैं जैसे ही मॉक टेस्ट दे के आता था तो उसके बाद जो भी टाइम बचता था उसमें मैं मेरे लेक्चर्स करने लग जाता था, ताकि वो टाइम अच्छे से यूटिलाइज हो जाता था और जो चैप्टर बाकी रहते थे तो उसके एक दो लेक्चर्स भी हो जाते थे, जिससे अच्छा फील होता था कि आपने अपने डे को बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ किया है। ये तो हुई कि मतलब मॉक टेस्ट के बाद के टाइम को भी आप अच्छे से यूज़ कर सकते हैं अपने backlog को कवर करने के लिए। आप उन चैप्टर्स को पहले करें जो कॉमन है ताकि आप अच्छा स्कोर कर पाएँ, आपको पैनिक कंडीशन से ना गुजरना पड़े। आप अपने डे को तीन स्लॉट में बांट सकते हैं जिससे आप रिवाइज भी अच्छे से कर सकें, करंट का भी अच्छे से पढ़ सकें एंड अपने backlog को भी धीरे धीरे कम कर सकें। इसके साथ ही हम क्या कर सकते हैं कि कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जिसमें अपन को नोट्स अगर अपन हैंड रिटन ना बनाएं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। एक्चुअली होता ही है कि अपन लेक्चर्स देखते हैं तो उसमें तो टाइम कंज्यूम होता ही है एंड साथ में जब अपन नोट्स बनाते हैं तो उसमें भी टाइम लगता है। तो अगर आपके पास टाइम कम है, आपको अगर ऐसा लग रहा है कि अगर आपको थोड़ा सा टाइम सेव कर लें आप तो आप अच्छा कर सकते हैं, तो आप physics और chemistry में कुछ चैप्टर्स की पीडीएफ प्रिंट करवा के रख सकते हैं, न कि नोट्स बनाएँ। उससे आपका टाइम सेव होगा एंड जो टाइम सेव होगा उसे आप अपने जो टॉपिक्स बचे हुए हैं उनको दे सकते हैं। जैसे कि मॉडर्न physics में अगर आप हैंड रिटन नोट्स ना बना के लेक्चर देख के अगर उनकी नोट्स के पीडीएफ प्रिंट करवा के रख लेते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैंने भी ऐसा ही किया था, इससे अब मेरा टाइम सेव हुआ और जो टाइम बचा उसको मैंने एक्स्ट्रा चैप्टर करने में लगा दिया। जैसा कि हम जानते हैं कि नीट के लिए अब सिलेबस पूरा होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा होता है कि सभी चैप्टर से हमेशा टफ क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, कुछ कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जिनसे सुपरफिशियली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आपका सिलेबस कंप्लीट होगा तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे, इस बात की श्योरिटी है। इसलिए कोई चैप्टर लीव करने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता है। तो अगर आप किसी चैप्टर के हैंड रिटन नोट्स ना पढ़ के प्रिंटेड नोट्स पढ़ लेते हैं एंड वो बचा हुआ टाइम आप किसी और चैप्टर को करने में लगा लेते हैं तो आप ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे। तो आप ये एक काम कर सकते हैं अपने टाइम को सेव करने के लिए एंड उस बचे हुए टाइम को अपने backlog को कवर करने में। इसके साथ backlog में ऐसा होता है कि जैसे कि कुछ कुछ तो physics और chemistry में तो न्यूमेरिकल पोर्शन होता है जो अपना रह जाता है, जैसे physics तो पूरा ही न्यूमेरिकल है, लेकिन backlog में कुछ स्टूडेंट्स का ऐसा भी होता है जिनका इनऑर्गेनिक रहता है, कुछ का ऐसा भी होता है जिसका ऑर्गेनिक chemistry रह, रह जाता है। तो उनको ये बताना चाहूँगा कि जो ये थ्योरेटिकल पोर्शन है जो आपके backlog में रह गया है उसे आप जैसे ही कहीं पे भी थोड़ा भी फ्री टाइम मिले जल्दी से पढ़ना शुरू कर दीजिए। जैसे इनऑर्गेनिक chemistry में आप अभी थोड़ी देर बैठे ही थे तो उस टाइम आप उस जो चैप्टर आपका रह गया उसकी बुक खोल के बैठे एन सी ई आर टी एंड उसको पढ़ना शुरू कर दे। जो भी आपको थोड़ा थोड़ा टाइम कहीं पे भी मिलता है जहाँ आपको लगता है कि ये टाइम आपका वेस्ट हो रहा है, उस टाइम को आप ऐसे यूटिलाइज़ करें कि आप जो थ्योरेटिकल पोर्शन है उसको जल्दी से रिवाइज़ करें। इससे होगा ये कि वो चैप्टर भी धीरे धीरे कंप्लीट होने लगेगा एंड आपका backlog का जो लेवल है वो भी धीरे धीरे कम होने लगेगा, आपके मार्क्स ऑटोमेटिकली इंक्रीज होने लग जाएंगे। ऑर्गेनिक chemistry के लिए आप कुछ ऑर्डर्स के वगैरह ये नोट्स जो होते हैं वो आप शॉर्ट डायरी बना के रखें, उसमें आप लिख लें और उनको चलते फिरते जहाँ भी आपको टाइम मिले उनको रिवाइज़ करने की कोशिश करें। ये भी आपके backlog को कम करने के लिए हेल्पफुल रहेगा। मैं ऐसा ही करता था। मैं जैसे अपनी जो पॉकेट होती है उसके अंदर कुछ जैसे याद करने की चीज़ें होती है उनको मैं लिख लेता था जो मैं पहली बार पढ़ रहा हूँ। फिर उनको लिखने के बाद जहाँ पे भी जैसे मान लो कहीं बाहर गए, थोड़ी देर कहीं बैठे हैं तो उनको पेज को खोल के अपन पढ़ सकते हैं, इससे टाइम सेव होता है एंड साथ में सिलेबस भी धीरे धीरे कंप्लीट होने लगता है एंड जो चीज़ मेमोराइज़ करनी है, जो बार बार याद करनी है, वो भी अपन आसानी से कर पाते हैं। अब उसके बाद ये है कि backlog में ये भी होता है कि कुछ चैप्टर्स बहुत टफ होते हैं जो आपके रह गए एंड कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जो छोटे हैं पोर्शन में और वो आपके रह गए। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि पहले तो जब आप backlog कवर कर रहे हैं तो इसको भी सेलेक्टिवली करना चाहिए। सेलेक्टिवली मीन्स कि आप पहले वो चैप्टर करेंगे जो ईजी हैं, जो छोटे हैं और जो मार्क्स अच्छा स्कोर जिसमें अपन कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल दूँ, आपका सॉलिड स्टेट बचा है physics में और sorry mechanical properties of solid बचा है physics में एंड रोटेशन बचा है। तो आप रोटेशन करने की बजाय पहले आप मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ सॉलिड करें तो आप ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि रोटेशन जो चैप्टर है वो थोड़ा बल्कि है, उसको पढ़ेंगे तो शायद आपको बीच में कॉन्फिडेंस का लेवल डिक्रीज़ हो सकता है कि ये थोड़ा आपको टफ पड़ रहा है, लेकिन अगर आप मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ सॉलिड करते हैं तो ये इसे आप जल्दी से करेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस का जो लेवल है वो बूस्टअप हो जाएगा। आपको ऐसा फील होगा कि आपने एक चैप्टर कर लिया, इसके आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं एंड इससे धीरे धीरे मन बनता रहेगा कि नहीं अब हमको धीरे धीरे सारे चैप्टर्स कवर कर लेने हैं। एक ये है कि मतलब वो काम अपन को नहीं करना है जिससे अपन का कॉन्फिडेंस शुरुआत में ही डाउन हो जाए। अपन को प्रोसीड ऐसे करना है कि धीरे धीरे अपने कॉन्फिडेंस का लेवल बढ़ता रहना चाहिए, न कि घटना चाहिए। ऐसा कोई काम ना करे जिससे कहीं आपको ऐसा फील हो कि आप backlog कवर कर ही नहीं सकते। तो इसलिए ईजी से टफ की तरफ हमेशा मूव करना है, इससे आसानी रहती है। हमेशा अपन सीक्वेंस में चले, ये कोई ज़रूरी नहीं है। जो ज़रूरी चीज़ ये है कि नीट आते आते आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए, आपको उसे दो तीन बार रिवाइज कर लेना है एंड आपको बहुत अच्छा स्कोर करना है। तो ये कुछ तरीके आप फॉलो करके अपने backlog की जो प्रॉब्लम है उसे कवर कर सकते हैं। सबसे जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि backlog अब हो गया है तो इसके लिए डरना नहीं है। देखिए ये प्रॉब्लम थी, ये आपकी खुद की कहीं ना किसी ना किसी गलती की वजह से क्रिएट हुई है। तो पहले तो इसे एक्सेप्ट कर ले कि हाँ मेरे से कहीं ना कहीं कोई गलती हो गई है, डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली गलती तो हुई है। अब इसको सॉल्व आपको ही करना है। सॉल्व कैसे करना है ये कुछ तरीके मैंने आपको बताए। इसके साथ ही आप खुद कुछ तरीके सोचें जिससे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएँ। आप दिन में वो टाइम देके जहाँ पे आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, आप उस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ करें एंड अपने मार्क्स को अच्छा करने के लिए उस टाइम में भी आप पढ़ाई करें जहाँ आप नहीं कर रहे थे। अपने स्टडी आवर्स को थोड़ा बढ़ा दें, क्योंकि ये जो एक दो साल है उसी में आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। आपको नीट एग्ज़ाम देने के बाद में ऐसा बिल्कुल फील नहीं आना चाहिए कि आप थोड़ा और कर सकते थे लेकिन आपने किया नहीं। जब नीट का रिज़ल्ट आए तो आपको एक फुल सेटिस्फैक्शन होना चाहिए कि मैंने जितना हार्डवर्क किया है उतना मेरे को पूरा रिज़ल्ट मिला है। तो बस उसी तरीके से मेहनत करें, हर एक सेकंड का अच्छे से इस्तेमाल करें, हर एक जो मिनट है आपका फ्रेंड चाहे कुछ भी कर रहा है, आपको अपने ड्रीम के लिए अच्छे से हार्डवर्क करते रहना है। ये backlog की जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है ये भी सॉल्व हो जाएगी, ये कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप सही से सिस्टमेटिक तरीके से काम करते हैं तो backlog की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। इस वीडियो को देखने के बाद मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ कि अब आप रिग्रेट नहीं करेंगे कि आपका backlog हो गया है।
अब आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है उस पर काम करेंगे। काम कैसे करना है तरीके बता दिए हैं मैंने। इसके अलावा अगर आपको भी कोई तरीका लगे तो उसे भी आप इम्प्लीमेंट करें, उसको यूज़ करें एंड अच्छे से अपने पूरे डे को यूटिलाइज़ करें। आप ऐसा पाएंगे कि धीरे धीरे ये backlog ख़त्म हो गया है, आपका सिलेबस भी पूरा हो रहा है एंड आप अच्छे से रिवाइज भी कर रहे हैं। बस इतना सा ही कहना चाहूँगा। ऑल द बेस्ट, अच्छे से पढ़ते रहिए एंड अपने जो एम है, अपना जो टारगेट है, अपना जो बेस्ट मेडिकल कॉलेज जिसमें आप जाना चाहते हैं, उसके सपने के साथ अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Thank you.